हेलो फ्रेंड्स, हम अपनी सेकेंड बुक में स्वतंत्रता से पूर्व भारत में शिक्षा का हाल देख रहे थे। उसी संदर्भ में हम आज पढ़ेंगे सन 1813 का आज्ञा पत्र। हम फर्स्ट बुक में भी ये चीज़ें पढ़ चुके हैं, सेकंड बुक में भी हमें यही चीज़ें पढ़नी है। ठीक है, इसमें थोड़ा अच्छे से देखेंगे इन चीज़ों को। तो सन 1813 का आज्ञा पत्र क्या था? 1813 के आज्ञा पत्र में भारतीय साहित्य के पुनरुत्थान, उन्नति व भारतीय विज्ञान के प्रोत्साहन के लिए प्रतिवर्ष एक लाख रुपए की धनराशि व्यय के लिए निर्धारित की गई। इस धनराशि के व्यय को लेकर दो विचारधाराएं सामने आईं। ठीक है, जो 1813 का जो आपका आज्ञा पत्र था उसमें कई चीज़ें थीं, लेकिन जो शिक्षा से संबंधित चीज़ थी वो ये थी कि एक लाख रुपए दिया जाएगा किसके लिए? जो भारतीय विज्ञान है, उन्नति है, उसके प्रोत्साहन के लिए। ठीक है, एक लाख रुपए की धनराशि जो है वो व्यय की जाएगी। इस धनराशि के व्यय को लेकर दो विचारधाराएं सामने आईं, एक थी प्राच्य और दूसरी थी पाश्चात्य। ठीक है, अब ये देख लेते हैं कि दो विचारधाराएं क्या हैं। ये पाश्चात्यवादी विचारधारा के अनुसार भारत में यूरोपीय ज्ञान व सभ्यता का प्रचार अंग्रेजी माध्यम से किया जाए, जबकि प्राच्यवादी विचारधारा के अनुसार भारतीय साहित्य को मातृभाषा क्षेत्रीय भाषाओं में पढ़ाया जाए। ठीक है, अंग्रेज क्या चाहते थे, जो अंग्रेजों की विचारधारा है वो कहलाती है आपकी पाश्चात्यवादी विचारधारा, यानी कि यूरोप की विचारधारा। ठीक है, ये पाश्चात्यवादी कहलाती है। ये लोग क्या चाहते थे कि भारत में यूरोपीय ज्ञान व सभ्यता का प्रचार जो प्रसार हो रहा है वो अंग्रेजी माध्यम से किया जाए। ठीक है, ये पाश्चात्यवादी चाहते थे, मतलब अंग्रेज चाहते थे। और भारतीय जो विद्वान थे वो क्या चाहते थे, वो प्राच्यवादी विचारधारा को सपोर्ट करते थे और वो कहते थे कि जो भारतीय साहित्य है उसे मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषाओं में पढ़ाया जाए। ठीक है, तो ये था आपका प्राच्य और पाश्चात्य विवाद। ठीक है, और देख लेते हैं इसमें क्या क्या चीज़ें थी। पाश्च पाश्चात्य विवाद में क्या है, 1813 के आज्ञा पत्र में शिक्षा के लिए प्रतिवर्ष एक लाख रुपए की धनराशि व्यय हेतु निर्धारित की, परंतु स्पष्ट नहीं किया गया कि किस प्रकार यह खर्च की जाएगी, जिससे शिक्षा के क्षेत्र में दोनों विचारधाराओं यानी कि प्राच्य और पाश्चात्य में विवाद प्रारंभ हो गया, जिसे प्राच्य पाश्चात्य विवाद के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये पाश्च, प्राच्य और पाश्चात्य विवाद क्या है। कि 1813 का जो आज्ञा पत्र आया था उसमें एक चीज़ निर्धारित की गई। क्या निर्धारित किया गया कि प्रतिवर्ष एक लाख रुपए की धनराशि को व्यय किया जाएगा। ठीक है, और किस पर व्यय किया जाएगा, कैसे व्यय किया जाएगा, इसमें कुछ भी निर्धारित नहीं किया गया था। बस इतना था कि शिक्षा के ऊपर व्यय करना है आपको, जो साहित्य है और इनके ऊपर आपको व्यय करना है, लेकिन ये निर्धारित नहीं किया गया किस मतलब कैसा साहित्य होना चाहिए, किस पर व्यय करना है, ये सारी की चीज़ें इसमें नहीं दी गई। प्राच्य और पाश्चात्य विवाद, ठीक है, ये स्टार्ट हो गया था। और यह जो विवाद था वो लगभग 20 सालों तक चला। इसके बाद सन 1833 का आज्ञा पत्र आया। ठीक है, आपको पता कि जो आज्ञा पत्र आते थे वो हर 20 सालों में प्रकाशित किए जाते थे। तो पहला आया था 1813 में, उसके बाद जो आज्ञा पत्र आया वो 1833 में आज्ञा पत्र आया। ठीक है, सन 1833 में कंपनी के आज्ञा पत्र पर पुनर्विचार करने का समय आया। ब्रिटिश सरकार भारत में शिक्षा की मंद प्रगति से असंतुष्ट थी। ठीक है, कि इन्होंने देखा कि 1833 में कंपनी की तरफ से एक आज्ञा पत्र फिर से प्रकाशित किया गया।
ब्रिटिश सरकार जो थी वो भारत में शिक्षा की जो हालत थी, ठीक है, बहुत धीरे धीरे इसमें प्रगति हो रही थी, इससे बहुत ज़्यादा असंतुष्ट थी, ठीक है। सन अतः 1833 में नया आज्ञा पत्र जारी किया गया जिसकी मुख्य बातें निम्नलिखित हैं, ठीक है। इसके बाद 1833 में जो नया आज्ञा पत्र जारी किया गया इसमें भी कई बातें कही गई, इन्हें देख लेते हैं। तो इसमें पहली चीज़ थी कि शिक्षा अनुदान को 1 लाख से बढ़ाकर 10 लाख कर दिया गया, ठीक है। जो शिक्षा के ऊपर अनुदान दिया जा रहा था वो 1 लाख रुपए दिया जा रहा था, इसके ऊपर विवाद था, उसे बढ़ाकर 10 लाख कर दिया गया। दूसरा था, कोई भी भारतीय तथा सम्राट का कोई भी प्रजानन अपने धर्म, जन्म स्थान, वर्ग, वर्ण के आधार पर किसी भी स्थान तथा पद को प्राप्त करने से नहीं रोका जाएगा, ठीक है। किसी भी भारतीय को या सम्राट के किसी भी प्रजानन को अपने धर्म के हिसाब से, जन्म स्थान के हिसाब से, वर्ग, वर्ण के आधार पर किसी भी स्थान तथा पद के आधार पर, ठीक है, किसी भी पद को प्राप्त करने से नहीं रोका जाएगा। तीसरा क्या कहा गया कि बंगाल सरकार, बंगाल की जो सरकार है, बंगाल की सरकार का प्रभुत्व अन्य प्रांतों की सरकारों पर होगा। मतलब पहले क्या था कि तीन, एक बंगाल, मद्रास और बम्बई, ये तीन तरह की जो सरकारें थी, ठीक है, ये कानून बना सकते थे। लेकिन उसके बाद क्या किया इन्होंने, बंगाल की जो सरकार थी इसे सबसे ऊपर रख दिया, केंद्र में इसे डाल दिया कि बंगाल की सरकार सबसे ऊपर होगी और ये जो कहेगी भाई हर जो अन्य प्रांत है वो उसे मानेंगे, ठीक है। तो बंगाल की सरकार का जो प्रभुत्व है वो अन्य प्रांतों की सरकारों पर होगा। फोर्थ पॉइंट क्या है कि गवर्नर जनरल की काउंसिल में एक कानूनी सदस्य बढ़ा दिया गया और लॉर्ड मैकाले पहला कानूनी सदस्य बना, ठीक है। गवर्नर जनरल की जो काउंसिल हुई उसमें एक कानूनी सदस्य का जो पद था वो बढ़ाया गया, ठीक है, कि एक कानूनी सदस्य रहेगा, ठीक है। और जो पहला कानूनी सदस्य बना वो कौन था, तो लॉर्ड मैकाले था, पहला कानूनी सदस्य। तो ये था आपका 1813 और 1833 का आज्ञा पत्र। अब हम अपने नेक्स्ट वीडियो में लॉर्ड मैकाले से संबंधित जितनी भी चीज़ें हैं वो पढ़ेंगे। वो अपने में ही एक टॉपिक है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है लॉर्ड मैकाले, ठीक है। उसमें निस्यंदन सिद्धांत के बारे में आप पढ़ेंगे, लॉर्ड मैकाले ने सुझाव दिए उनके बारे में पढ़ेंगे, ये सारी चीज़ें देखेंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक साथ। Thank you so much for watching this video.